अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं seasonalcookingwithnosheenashar और आज मैं आपके साथ crispy potato tacos की आसान सी रेसिपी शेयर करूंगी। तो सबसे पहले हम मैदे से डो तैयार करेंगे। इसके लिए हमने 2 कप मैदा लेना है और इसमें हम डालेंगे आधा चाय का चम्मच baking powder का और फिर हम इन तमाम चीज़ों को छान लेंगे। अब इसके अंदर हम आधा चाय का चम्मच डालेंगे नमक, 2 खाने के चम्मच डालेंगे इसमें हम घी के और इसको हमने अच्छे से मिक्स करना है। इसके बाद हम पानी की मदद से इसको गूंद लेंगे, जिस तरह से हम सादा आटा गूंदते हैं इसी तरह से। बस इसमें हमने ख्याल ये रखना है कि इसकी डो को हमने थोड़ा सख्त गूंदना है और आखिर में हम इसके ऊपर लगाएंगे ऑयल और इसको कवर करके 20 मिनट के लिए रेस्ट देंगे। 20 मिनट के बाद हम इससे छोटे-छोटे पेड़े बनाएंगे और छोटी-छोटी रोटियां बेल लेंगे। और रोटी हम बेल के मैंने तवे पे डाल दी हैं। अब जो हम रोटी tacos के लिए बनाते हैं इसको हमने फुली कुक नहीं करना होता, बल्कि इसको हम सेमी कुक करते हैं। तो अभी ये हमने रोटियां सेक लेंगे दोनों साइडों से। ये रोटियां हमारी सेमी कुक हो चुकी हैं, इनको हम उतार लेंगे और अब हम इनको कवर करके रखेंगे ताकि ये सख्त ना हो, सॉफ्ट रहें। अब हम फिलिंग तैयार करेंगे। तो इसके लिए हमने 4 खाने के चम्मच ऑयल लिया और इसके अंदर हमने एक दरमियाने साइज़ का प्याज बारीक काट के डाल दिया। प्याज को हम हल्का सा फ्राई करेंगे और फिर इसके अंदर डाल देंगे हम 1 चाय का चम्मच अदरक का पेस्ट। हल्का सा फ्राई करेंगे अदरक को और फिर इसमें 3 सब्ज़ मिर्चें बारीक काट के डाल देंगे। अब इसके अंदर 1 चाय का चम्मच साबुत ज़ीरा डाल देंगे, हल्का सा फ्राई करेंगे और अब मसाले डालेंगे। मसालों में मैंने इसमें 1 चाय का चम्मच नमक, 1 चाय का चम्मच सुरख मिर्च पाउडर, आधा चाय का चम्मच हल्दी पाउडर और 1 चाय का चम्मच खुश्क धनिया पाउडर डाला और मसाला डाल के अच्छे से मिक्स किया और बस फिर इसमें हमने डाल दिए उबले हुए आलू। ये मैंने 4 अदद आलू लिए थे और इनको मैंने हाथों से मैश कर लिया। हाथों से इसलिए मैश किया क्योंकि हमने इनको बहुत ज़्यादा मुलायम मैश नहीं करना। अच्छे से मिक्स किया और फिर आखिर में हमने इसके अंदर सब्ज़ धनिया डाल दिया और फिर मिक्स किया और ये हमारी tacos की जो फिलिंग है वो तैयार है। अब हम एक रोटी लेंगे और इसके ऊपर डालेंगे हम ketchup और ketchup को हम बाहर की तरफ अच्छे से फैला देंगे और फिर हम आधी रोटी के ऊपर डालेंगे चीज़। ये मैंने चेडर चीज़ यूज़ की थी, आप कोई भी चीज़ ले सकते हैं। और इसी तरह आधी रोटी पर ही हम जो आलूओं की फिलिंग है वो फैला के डाल देंगे। ऊपर हम एक लेयर मज़ीद लगाएंगे चीज़ की और अब जो रोटी की दूसरी साइड है उसको हम उठा के इसके ऊपर फोल्ड कर देंगे। हल्का हल्का इसको प्रेस कर देंगे ताकि ये आपस में चिपक जाए अच्छे से। तो ये इस तरह से हमने tacos तैयार कर लिए। इसी तरह से हम तमाम tacos जो हैं वो तैयार कर लेंगे।
अब इनको हम फ्राई करेंगे। इसके लिए हम तवे के ऊपर थोड़ा सा oil, घी या butter डाल लेंगे और tacos को इसके ऊपर रखेंगे। पहले हम इसकी एक साइड को फ्राई करेंगे। आंच हम इसके नीचे मीडियम टू लो रखेंगे ताकि ये इसका जो है बाहर से अच्छे से ये क्रिस्पी हो जाए। तो जब इसकी दोनों साइडें हम फ्राई कर लें तो फिर इसकी जो नीचे वाली साइड है उसको भी हम इस तरह से पकड़ के तो नीचे वाली साइड को भी अच्छे से क्रिस्पी कर लेंगे। जब इस इसकी चीज़ जो है मेल्ट हो जाए और इसकी जो तमाम साइड्स हैं वो अच्छे से क्रिस्पी हो जाए तो हम इसको उतार लेंगे। तो ये हमारे tacos जो हैं ये तैयार हो चुके हैं। देखें बाहर से बहुत ही क्रिस्पी बने हैं और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और स्पाइसी। तो आप भी इनकी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।